अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम ओवरलैप गला बनाना सीखेंगे। तो ये वाली जो मैंने वीडियो तेज़ तेज़ बनाई है, ये आप मेरी पिछली वीडियो में देख सकते हैं। इसको मैंने डिटेल के साथ बताया हुआ है। इस तरह से सिंपल आपने गले को अटैच कर लेना है, उसके ऊपर शर्ट के ऊपर और नीचे इस तरह अपने गले के साथ साथ निशान लगा लेने हैं। ये जिस तरह मैंने लगाया है ना, ऊपर से देख देख के आप इन निशान को लगा सकते हैं। उसके बाद ये इसकी स्लीव्स हैं, स्लीव से बचा हुआ ये कपड़ा है, तो इसकी ना ये लेस के साथ हम पट्टियाँ बना लेंगे जो हम ओवरलैप पे लगाएंगे। पट्टियों का नाप ले लेते हैं पहले। जितनी आपने लंबाई रखनी है पट्टी की, आप अपने हिसाब से उतनी रख सकते हैं। मैं यहाँ तक बनाऊँगी तो मैंने यहाँ पे निशान लगा लिया है। अब हम पट्टी जितनी हमारी तैयार होनी है, हम यहाँ से उसका नाप लेना शुरू करेंगे। हाफ़ इंच ऊपर सिलाई का छोड़ के इस तरह से घुमा के इस तरह लगेगी क्योंकि हमारी पट्टी तो ये तकरीबन साढ़े चौदह इंच के करीब बन रही है, लेकिन मैं पंद्रह इंच की पट्टी कट कर लूँगी। और ये छोटी पट्टी का भी नाप ले लेते हैं, हाफ़ इंच ऊपर से छोड़ के तकरीबन पाँच इंच की हम ये बना लेंगे। ये थोड़ी तिरछी तिरछी कटिंग होगी तो हम इसको छः या सात इंच की बना लेंगे, एक्स्ट्रा बाद में हम कट कर देंगे। तो ये इस तरह से ये जो निशान है और ये जो गले का निशान हमने लगाया है, इसको थोड़ा प्रेस कर लेंगे क्योंकि यहाँ से हम अपनी पट्टियों को शेप देंगे। तो ये पट्टियाँ मैंने तैयार कर ली हैं, एक मैंने सात इंच की की है और एक मैंने सोलह इंच की तैयार की है। आप अपने हिसाब से कर सकते हैं जितना भी आपने गला रखना है। यहाँ पे इसने आपने इसको गले पे रख के तो थोड़ा सा शावर लगा लेना है, क्योंकि अगर ये गीली होगी तो ही हम इसको शेप दे सकेंगे। यहाँ से फोल्ड कर लेनी है हमने। इसी तरह ये जो हमने निशान लगाया है ना, उसके साथ साथ इसको घुमा घुमा के इसकी शेप तैयार कर लेंगे हम। ये देखिए, जहाँ तक निशान है वहाँ तक तो सीधी रखनी है ना, उससे आगे इसको इस तरह मोड़ देना है, क्योंकि ये थोड़ी गीली है, हमने इसको शावर लगाया हुआ है, तो हम इसको जिधर को भी मोड़ेंगे ये मुड़ जाएगी। इस तरह से अपने निशान के साथ साथ इसको रख के प्रेस कर लेना है।
जी, हमारी पट्टी ये मुड़ गई है, तैयार हो गया। अब अब अगर हम इसको उठा भी लेंगे ना तो भी ये इस तरह मुड़ी ही रहेगी। तो इसी तरह हम दूसरी पट्टी को भी इसके साथ रख के सेट कर लेंगे थोड़ा उसको तो खैर मोड़ने की ज़रूरत नहीं होगी, लेकिन थोड़ा उसको भी दबा लेंगे शावर के साथ और पिन अप कर लेंगे। यहाँ से थोड़ी हम तिरछी कट कर लेंगे इस तरह से, क्योंकि यहाँ से हमें तिरछी ही चाहिए। इसको रख के इसको भी थोड़ा शावर लगा के प्रेस कर लेंगे ताकि ये एक जगह पर दब जाए, बार बार हमें इसको सेट ना करना पड़े। यहाँ से आपने कोशिश करनी है जो लेस है ना, ये भी इसके अंदर कर देनी है आपने, वरना यहाँ से लेस बाहर निकलेगी तो बुरी लगेगी। इसी वजह से हमने थोड़ी पट्टी ये ज़्यादा बड़ी बनाई थी। आप चाहें तो नाप जितना आपने लिया है ना, उससे दो तीन इंच बड़ी ही बना लें तो बेहतर है। बाद में तो कट हो जाएगी, लेकिन अगर छोटी रह गई तो हमें मसला बन जाएगा। अब हम इनको पिन पिन लगा लेंगे। एक पिन यहाँ पे लगा लिया मैंने और एक यहाँ पे लगा लेंगे। इसके बाद हम इसकी सिलाइयाँ लगाएंगे। जो ऊपर गला हमने अटैच किया है ना कमीज़ के साथ, उसको ऐसे ही अटैच रखना है आपने, उसको उतारना नहीं है। ये देखें गला ऊपर अटैच है, अब इसको सीधा कर लेंगे और इसको भी थोड़ा प्रेस की मदद से थोड़ा सेट वेट कर लेंगे। ये पिन जो है मैं उतार रही हूँ ना, ये मैंने पहले थोड़ी ऊपर करके लगा दी थी, तो अब हम इसको उतार के ना थोड़ा नीचे करके लगाएंगे। एक की बजाय आप दो तीन पिन भी लगा सकते हैं यहाँ पे, जहाँ पर आपका गला सेट हो ना वहाँ पर कर लें। जब मैं पट्टियाँ लगा रही थी तब भी मैंने गले को ऐसे ही अटैच ही किया हुआ था, क्योंकि अगर हम उतार लेंगे ना तो गला हिल जाएगा और हमारा डिज़ाइन, क्योंकि गला हमारा हिल सकता है, तो आपने ऊपर से वैसे ही अटैच रखना है और बस नीचे वाली पिन को उतार के थोड़ा ऊपर करके लगा लेना है। अब इसको बिल्कुल इसके साथ सेट करके जहाँ पे हमने पट्टियाँ लगाई हैं दोबारा पिन लगा लेनी है। मैं यहाँ पे दो पिन लगा ली हूँ, आप अपने हिसाब से जितनी चाहें लगा सकते हैं। अब हम आम जैसे नॉर्मल गला बनाते हैं वैसे आप गला बना के इसी की इसकी सिलाई लगा लें। इस जगह पे सारी जैसे हम गला बनाते हैं वैसे गला बना लें। सिलाई हमारी लग चुकी है। अभी आपने ना तो इसकी पिन उतारनी है और ना ही आपने इसको कट करना है। पहले आपने बैक से इस तरह चेक कर लेना है कि जो हमारी गले की सिलाई लगी है वो बिल्कुल उसके साथ साथ है ना, हमारी पट्टियों के साथ साथ। ये देखें किनारे से या हर जगह से जहाँ से मुड़ रही है, तो बिल्कुल अगर तो परफेक्ट है तो आप इसको पिन उतार पिन उतार लें और इसकी कटिंग कर लें, वरना आप उसको सिलाई को सेट करें उसके बाद इसकी पिन उतारें। ये देखें कितना खूबसूरत गला बन गया है।
अब मैं इस पर कोई पर्ल्स वगैरह लगाऊंगी, मैं ये वाले लगाऊंगी। आपने जो भी लगाना हो आप अपने हिसाब से लगा सकते हैं। ये मैं आपको एक बना के दिखाती हूँ, इस तरह मैंने बनाए हैं। इस तरह से आपने लगा लेना है। इसके टांके जो हैं वो सारे अंदर छुपा देने हैं। बीच में इसके मैं एक वाइट कलर का पर लगाऊंगी, ये वाला। ये मेरा डिज़ाइन है, आप चाहें जैसे भी बना सकते हैं। तो गला हमारा बन के रेडी हो चुका है। आ, मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी नए टॉपिक पर इंशाअल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।